हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? गुड मॉर्निंग। आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल pharma MCQ में। तो हमने ये osssc की pharmacist एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन स्टार्ट की हुई है, तो इसी में आज हम 25 क्वेश्चंस देखेंगे डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ। ठीक है, अभी देखिए बहुत सारे एग्ज़ाम्स की डेट आ गई है। ठीक है, तो अभी बहुत मतलब कि अच्छे से प्रिपरेशन करने की ज़रूरत है। हमारा osssc का है pharmacist का एग्ज़ाम, और हिमाचल का भी pharmacist का एग्ज़ाम है, महाराष्ट्र का है। ठीक है, तो अभी और भी बहुत सारे एग्ज़ाम्स होने हैं, तो इसलिए अभी आपको प्रिपरेशंस बहुत ही अच्छे से करनी चाहिए। और हिमाचल का ड्रग इंस्पेक्टर का एग्ज़ाम भी है। ठीक है, तो हम जो MCQ डिस्कस करते हैं ये तो आपको पता ही है, सभी के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। ठीक है, तो अगर आप किसी भी pharmacist exam की प्रिपरेशंस कर रहे हैं तो ये जो वीडियो है होते हैं ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो अगर आप नए हैं और अपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए आज हम ट्वेंटी फाइव इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे, तो स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन है the twelfth cranial nerve associated with the movement of tongue. Option देखिए, देखिए क्रेनियल नर्व्स जो होती है कितनी होती है, ट्वेल्व पेयर्स होती है। ठीक है, पहले तो हमें ये पता होना चाहिए। तो इनमें कौन कौन सी होती है, देखिए इसमें देखिए आपको एक ट्रिक है जो आपको पहले से ही हम पहले भी पढ़ते थे। देखिए उपटा फैगवा की ये ट्रिक है, उपटा फैगवा, ठीक है, ये तो आपको पता ही होगी। तो इससे हम याद रखते हैं। ऑलफैक्ट्री होता है, उसको ऑलफैक्ट्री उसका मतलब कि वो स्मेल से रिलेटेड है। ठीक है, उसके बाद ऑप्टिक मतलब ऑप्टिक का मतलब आई से रिलेटेड हो जाएगा। ऑक्यूलोमोटर होता है, फिर पी से है पैथेटिक, इसको ट्राइजेमिनल भी बोलते हैं। ठीक है, पैथेटिक नहीं ट्राइजेमिनल ट्रोक्लियर, ठीक है, पैथेटिक या ट्रोक्लियर। ठीक है, उसके बाद ट्राइजेमिनल तो आती है, फिफ्थ वाली आती है। फिर उसके बाद एब्ड्यूसेंट आती है सिक्स्थ नंबर पे, सेवन्थ पे एफ से आती है फेशियल, फिर एट्थ पे कौन सी आती है ऑडिटरी आती है, फिर नाइन्थ पे आती है ग्लोसोफेरिंजियल आती है, उसके बाद टेंथ पे आती है उपटाफैगवा वी है, ये वैगस आती है ना, टेंथ पे वैगस आती है, और फिर आती है एसेसरी स्पाइनल या स्पाइनल एसेसरी भी बोल सकते हैं। ठीक है, फिर लास्ट में आती है कौन सी, हाइपोग्लोसल आती है। तो हमारा क्वेश्चन क्या था, twelfth cranial nerve associated with the movement of tongue. Okay, तो वो कौन सी है, वो हमारी ट्वेल्थ कौन सी है, ट्वेल्थ पे हमारी एच से हाइपोग्लोसल आई है। तो आपका आंसर हो जाएगा कौन सा, ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, हाइपोग्लोसल नर्व आ रही है ट्वेल्व नंबर पे। तो आपको सारे के सारे नर्व पता होनी चाहिए क्योंकि इसके ऊपर क्वेश्चन है। ये U P R V N L का pharmacist का एग्जाम हुआ था अभी लेटेस्ट, उसमें इसके ऊपर क्वेश्चन बना था, तो हमारा भी बन सकता है, तो हमें इसलिए पता होनी चाहिए ये। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन क्या है, the gas used for fumigation. ये क्वेश्चन इसलिए इंक्लूड किया क्योंकि मैंने अभी एक ये osssc के लिए जो अभी अभी एक हंड्रेड MCQ का टेस्ट paper बनाया था, उसमें मैंने इसका आंसर गलत बता दिया था। तो इसमें मैंने बताया था इथाइलिन में आप लोगों के कमेंट्स आ रहे थे मैम सल्फर डाइऑक्साइड इसका आंसर होगा। ठीक है, तो आप लोग इसे करेक्ट कर लेना।
मैंने उसमें उस क्वेश्चन paper में दो क्वेश्चन के आंसर गलत बताए थे, वो दोनों क्वेश्चन मैंने इसमें इंक्लूड कर लिए। देखिए क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं ना कई बार मतलब गलतियाँ हो जाती हैं। हम जब एग्ज़ाम देने जाते हैं तब भी हमारे साथ यही होता है, सेम सिचुएशन होती है। क्वेश्चन हमें पता होता है उसके बावजूद भी हम उसको रॉन्ग कर देते हैं, इसलिए ना थोड़ा सा ध्यान से करने की ज़रूरत होती है। तो मेरे साथ भी यही होता है, कई बार मैं क्वेश्चन मैं बहुत ध्यान से आ, मतलब कि इनके आंसर जो होते हैं मैं बहुत ध्यान से बताने की कोशिश करती हूँ, बट कई बार क्या होता है कि जल्दबाजी में मिस्टेक्स हो जाती हैं। तो सही है, आप मुझे बता दिया कीजिए, आप लोगों का बहुत मतलब अच्छा रहता है कि आप मुझे बता देते हैं कि मैम इसका आंसर आपने गलत बताया, ताकि मतलब जो भी और भी मतलब बहुत से स्टूडेंट्स होते हैं जो MCQs सुनते हैं फिर मतलब तो ये नहीं होना कभी कोई गलत हो जाए तो और एग्ज़ाम में भी वही आ जाए, मेरी वजह से किसी का क्वेश्चन गलत, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए आप जो ये क्वेश्चंस होते हैं ना, फिर मैं ना उनके कमेंट में ना उस कमेंट को पिन कर देती हूँ, जो आंसर मैंने गलत बताया होता है उसको मैं पिन करके सही करेक्ट कर देती हूँ। तो आप ना जो कमेंट सेक्शन होता है, कमेंट बॉक्स जो होता है उसको चेक किया कीजिए, उसमें जो पिन जो कमेंट पिन किया होता है ना वो कुछ इन्फॉर्मेशन के लिए पिन किया होता है, पिन वाले कमेंट को जरूर देखा कीजिए, ओके। तो इसका आप देख लेना सल्फर डाइऑक्साइड हो जाएगा। एक क्वेश्चन ये था, क्वेश्चन नंबर थ्री, इसका मैंने गलत बता दिया था, magnesium sulphate is used as. देखिए मैं भी कंफ्यूज हो गई क्योंकि मैं मैग्नीशियम जो हाइड्रोक्साइड होता है ना, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड जिसको मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी कहते हैं, ये एंटासिड और लैक्से जो ये एंटासिड भी होता है और लैक्सेटिव्स भी होता है, ठीक है। तो मैं इसमें कंफ्यूज हो गई थी। तो ये मैग्नीशियम सल्फेट जो होता है ना, ये एंटासिड नहीं होता, ये सलाइन परगेटिव आएगा। तो मैंने आपको इसका आंसर एंटासिड बताया था, तो इसको आप करेक्ट कर लेना। तो इसका आंसर क्या होएगा, सलाइन परगेटिव हो जाएगा, ओके। तो इसमें जो ये सलाइन परगेटिव में जैसे मैग्नीशियम सल्फेट है, ठीक है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड भी आ जाता है, सोडियम के सोल्ट्स होते हैं, सोडियम सल्फेट, सोडियम फॉस्फेट, ये सब आते हैं। तो ये एंटासिड नहीं होगा, सलाइन परगेटिव हो जाएगा। Question number three, question number four, question number four देखिए, three hundred M G of aspirin is to be filled in hard gelatin capsule, तो अप्रोप्रिएट कैप्सूल साइज आपसे पूछा है। तो ये क्वेश्चन देखिए, इस ये क्वेश्चन मैंने अभी आपको कराया था, तो इसमें बच्चों के कमेंट आ रहे थे कि मैम थ्री हंड्रेड एम जी के लिए वन नहीं होना चाहिए, थ्री होना चाहिए इस टाइप से, या डबल जीरो आप लोग कह रहे थे शायद, इस इस टाइप से आपका कमेंट आ रहा था, तो इसलिए मैंने ये इंक्लूड किया। देखिए मैंने काफ़ी बार आपको ये बताया भी हुआ है। देखिए कैप्सूल के जो नंबर जैसे ट्रिपल ज़ीरो नंबर है, उसके बाद double zero, zero one two three four five, ठीक है। तो अब ट्रिपल ज़ीरो के लिए जो जो कैपेसिटी होती है एम जी में कैपेसिटी जो है, ठीक है, क्योंकि हमारा क्वेश्चन एम जी में है, तो ये नाइन फिफ्टी एम जी होती है किसके लिए, ट्रिपल ज़ीरो वाले के लिए। फिर डबल ज़ीरो वाले के लिए कितनी हो जाएगी, सिक्स फिफ्टी याद रखना है। उसके बाद ज़ीरो वाले के लिए आप क्या याद रखेंगे, फोर फिफ्टी याद रखेंगे। वन वाले के लिए आप क्या याद रखेंगे, थ्री हंड्रेड याद रखेंगे। जो हमारा क्वेश्चन था थ्री हंड्रेड हो जाएगा, ऑप्शन वन हो ए हो जाएगा वन, ठीक है। थ्री हंड्रेड के लिए कौन सा कैप्सूल नंबर हो जाएगा, वन हो जाएगा। उसके बाद टू के लिए क्या हो जाएगा, टू फिफ्टी कर दीजिए।
और थ्री वाले के लिए क्या कर देंगे हम? टू हंड्रेड कर देंगे। और फोर वाले के लिए क्या कर देंगे? वन फिफ्टी कर देंगे। और जो फिफ्थ वाला है, सबसे लास्ट है, उसके लिए हंड्रेड एम जी आ जाएगा। ठीक है? तो इसका मैं एक छोटा सा वीडियो बना के भी डाल दूँगी। और वैसे आप इसको ध्यान रखना तो इसका ए हो जाएगा। वन जो कैप्सूल नंबर होता है, उसके लिए थ्री हंड्रेड एम जी हो जाएगा आंसर। ठीक है? तो इसका आई थिंक अब आपको क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है, question number five, antidote use in copper poisoning. तो ये जो एंटीडोट्स हैं भाई, ये तो काफ़ी काफ़ी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इनके ऊपर तो क्वेश्चन बनना ही बनना है। ठीक है, कॉपर पॉइजनिंग का एंटीडोट कौन सा होता है? तो आपको एक पता है ये डी पेनिसिलामिन होता है। ठीक है, तो एक ये डी फेरियोक्सामिन है, डी फेरियोक्सामिन होता है ये ये आयरन की पॉइजनिंग में यूज़ करते हैं। ठीक है, तो ये आपको एंटीडोट्स सारे के सारे, जैसे पैरासीटामोल की पॉइजनिंग में कौन सा यूज़ करते हैं, एन-एसिटाइल सिस्टीन होता है। साइनाइड की पॉइजनिंग में कौन सा यूज़ करते हैं, सोडियम नाइट्राइट और सोडियम थायोसल्फेट होता है। ओपियोइड की पॉइजनिंग में कौन सा होता है, नैलोक्सोन होता है। बेंजोडाइजेपिन की पॉइजनिंग में कौन सा यूज़ करते हैं, फ्लूमाजिनिल होता है। और ये बी ए एल होता है, ब्रिटिश एंटी लेविसाइड जो होता है, इसको डाइमरकैप्रोल भी बोलते हैं। ये किसकी, मरकरी की पॉइजनिंग में यूज़ करते हैं। और ऑर्गेनोफॉस्फेट्स की पॉइजनिंग में जैसे प्रैलिडोक्साइम होता है, और अगर ऑप्शंस में एट्रोपिन होता है तो एट्रोपिन भी हमारा सही होता है। ठीक है, तो ये जो, जो एंटीडोट्स हैं सारे किसकी पॉइजनिंग में क्या यूज़ कर रहे हैं, तो आपको ये सारे पता होने चाहिए अच्छे से, तो हमारा इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कोर्टिसोन इज़ ए. तो इसमें ये पूछा है कोर्टिसोन क्या है, तो मतलब किस टाइप का है, इंटरमीडिएट एक्टिंग है या किस टाइप का है। तो देखिए ये क्वेश्चन भी आया हुआ है एग्जाम में। तो ये जो हमारे ग्लूकोकोर्टिकोइड्स हैं, ठीक है, तो इन इनमें हमारी बुक में भी एक टेबल दी हुई है। तो देखिए उसमें होता है एक तो शॉर्ट एक्टिंग आते हैं। शॉर्ट एक्टिंग मतलब जिनका जो टी हाफ होता है लेस देन ट्वेल्व आवर्स होता है। ठीक है, तो ये ना एक बार क्वेश्चन आया था, इस टाइप से पूछा हुआ था कि जैसे ये टी हाफ है ना, देखिए शॉर्ट एक्टिंग है और एक इंटरमीडिएट एक्टिंग होते हैं। इंटरमीडिएट एक्टिंग का जो टी हाफ होता है वो twelve to thirty six hours होता है। ठीक है, और एक होते हैं लॉन्ग एक्टिंग होते हैं। लॉन्ग एक्टिंग जो है उनका टी हाफ कितना होता है, greater than thirty six hours होता है। तो इस टाइप से उसमें से एक क्वेश्चन था इंटरमीडिएट का या लॉन्ग का, मुझे इतना ध्यान नहीं है, बट इस, इस टाइप से पूछा था, टी हाफ करके भी पूछ रखा था। तो ये थोड़ा सा ना इम्पोर्टेंट है, ये जो ग्लूकोकोर्टिकोइड्स दिए हुए हैं इनका जो इस टाइप से क्लासिफिकेशन जो है शॉर्ट एक्टिंग, इंटरमीडिएट एक्टिंग और लॉन्ग एक्टिंग, तो आपको ध्यान रखना है। शॉर्ट एक्टिंग का less than twelve hours, intermediate का ट्वेल्व टू थर्टी सिक्स आवर्स और greater than thirty six hours किसका हो जाएगा, लॉन्ग एक्टिंग का हो जाएगा। ओके, अब देखिए शॉर्ट एक्टिंग के एग्जांपल्स देखिए आप, जो हमारा क्वेश्चन है कोर्टिसोन, तो कोर्टिसोन जो कोर्टिसोन जो हो जाएगा हमारा शॉर्ट एक्टिंग में आ जाएगा। उसके बाद इंटरमीडिएट एक्टिंग में कौन सा आता है, प्रिडनिसोलोन आता है, मिथाइल प्रिडनिसोलोन आ जाएगा, ट्राइमसिनोलोन, ठीक है, प्रिडनिसोलोन, मिथाइल प्रिडनिसोलोन और ट्राइमसिनोलोन ये आते हैं इंटरमीडिएट एक्टिंग में। और लॉन्ग एक्टिंग में कौन से आते हैं, डेक्सामिथासोन आता है और बीटामिथासोन, ये किस में आते हैं, लॉन्ग एक्टिंग में आते हैं। तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है, इसके ऊपर क्वेश्चन बन सकता है। तो हमारा इसका शॉर्ट एक्टिंग आंसर हो जाएगा, ऑप्शन टू हमारा राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, which among the following is an example of metalloproteins. तो मेटालोप्रोटीन का एग्जाम्पल आपको बताना है। तो इस ये क्वेश्चन जो हम प्रोटीन्स पढ़ते हैं तो प्रोटीन्स का वैसे मैंने वीडियो अपलोड किया हुआ है, आप लोग ना वो देख लेना, मैं आई बटन में आपको लिंक भी दे दूंगी उसका। देखिए प्रोटीन्स जैसे सिंपल अमीनो एसिड से मिलकर बने होते हैं वो तो सिंपल प्रोटीन होते हैं, लेकिन अमीनो एसिड के साथ अगर कोई प्रोस्थेटिक ग्रुप ऐड कर दे, प्रोस्थेटिक ग्रुप, तो वो क्या होते हैं, कंजुगेटेड प्रोटीन्स होते हैं, ठीक है। कंजुगेटेड प्रोटीन्स में हम डिफरेंट डिफरेंट पढ़ते हैं, न्यूक्लियोप्रोटीन्स पढ़ते हैं, ग्लाइकोप्रोटीन्स होते हैं, लिपोप्रोटीन्स होते हैं, फोस्फोप्रोटीन्स होते हैं इसमें, और मेटालोप्रोटीन्स होते हैं, क्रोमोप्रोटीन्स होते हैं, फ्लेवोप्रोटीन्स होते हैं, ये सब कंजुगेटेड प्रोटीन्स में आते हैं। तो उसी में से हमारा क्वेश्चन है मेटालोप्रोटीन्स, ठीक है। मेटालोप्रोटीन्स मतलब कि इनमें अमीनो एसिड के साथ साथ क्या है, मेटल आयन होता है एज अ प्रोस्थेटिक ग्रुप। अब प्रोस्थेटिक ग्रुप के बेसिस पे ये अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होते हैं। प्रोस्थेटिक ग्रुप किस टाइप का होता है, तो मेटालो ग्रुप, मेटालोप्रोटीन में प्रोस्थेटिक ग्रुप एक मेटल होगा, ठीक है। मेटल आयन जैसे आयरन हो गया, कोबाल्ट हो गया, कुछ भी हो सकता है, मैग, ये मैग, मैग्नीशियम हो गया, मैग्नीज हो गया, जिंक हो गया, कॉपर हो गया, इस टाइप के मेटल आयंस होते हैं as a prosthetic group present होते हैं, तो मेटालोप्रोटीन होते हैं। तो मेटालोप्रोटीन का आपसे तो इनके एग्जाम्पल्स इंपॉर्टेंट होते हैं, आप वो वीडियो देख लेना वैसे। और यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ, तो इसके एग्जाम्पल्स में मेटालोप्रोटीन में हमारा इसका एग्जाम्पल मायोग्लोबिन आ जाएगा, ठीक है। जैसे हीमोग्लोबिन है, मायोग्लोबिन है और साइटोक्रोम है, ये सब मेटालोप्रोटीन्स में आ जाते हैं। तो हमारा आंसर तो इसका ऑप्शन थ्री हो जाएगा। और इसमें जो म्यूसिन दिया हुआ है, ये म्यूसिन किसका एग्जाम्पल हो जाएगा, ग्लाइकोप्रोटीन का हो जाएगा, ठीक है। किसका, ग्लाइकोप्रोटीन का। केजिनोजन जो है ये फोस्फोप्रोटीन का एग्जाम्पल है, इंपॉर्टेंट है, केजिनोजन का पूछते भी हैं, तो ये किसका, फोस्फोप्रोटीन का एग्जाम्पल है, ओके। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर एट, क्वेश्चन क्या है, which of the following is an aryl acetic acid derivative. तो आपको बताना है अराइल एसिटिक एसिड डेरिवेटिव कौन सा है। तो ये क्वेश्चन कहाँ से, एनसेड्स के क्लासिफिकेशंस में है। जो एनसेड्स का क्लासिफिकेशन आप पढ़ते हैं, non steroidal anti inflammatory drugs का क्लासिफिकेशन आप जब पढ़ते हैं, उसमें एक तो सबसे पहले आता है सैलिसिलेट्स। सैलिसिलेट्स में हमारा एस्प्रिन पढ़ते हैं, ठीक है। एस्प्रिन का क्वेश्चन तो कई बार आता है कि एस्प्रिन का एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड डेरिवेटिव होता है। फिर एक प्रोपियोनिक एसिड डेरिवेटिव आते हैं, उसमें आप पढ़ते हैं आइबुप्रोफन, कीटोप्रोफन, फ्लूरबीप्रोफन और इसमें एक नेप्रोक्सन भी पढ़ते हैं, ठीक है। यह है प्रोपियोनिक एसिड डेरिवेटिव। उसके बाद आता है anthranilic acid derivative. Anthranilic acid derivative में हमारा मिफनेमिक एसिड आता है।
फिर आता है अराइल एसिटिक एसिड डेरिवेटिव, जो हमारा क्वेश्चन में है अराइल एसिटिक एसिड डेरिवेटिव, उसमें डिक्लोफिनैक आता है और एसिक्लोफिनैक आता है किसमें, तो हमारा इसका आंसर हो जाएगा डिक्लोफिनैक हो जाएगा। डिक्लोफिनैक और एसिक्लोफिनैक किसमें आते हैं, अराइल एसिटिक एसिड डेरिवेटिव में आते हैं। फिर आता है ऑक्सीकैम डेरिवेटिव, जिसमें ये पिरोक्सिकैम आता है। पिरोक्सिकैम किसमें आता है, ऑक्सीकैम डेरिवेटिव होते हैं ना, उसमें पिरोक्सिकैम और टिनोक्सिकैम दो आते हैं। तो मैंने आपको बताया हुआ है, इसको ओटीपी से आप याद कर सकते हैं। पिरोक्सिकैम और टिनोक्सिकैम किसमें आते हैं, ऑक्सीकैम में आते हैं। और किटोरोलैक है, ये किसमें आता है, पायरोलो पायरोल डेरिवेटिव होता है, उसमें किटोरोलैक आता है। इंडोल डेरिवेटिव में कौन सा, इंडोमिथासिन आता है। और पायराजोलोन डेरिवेटिव में फिनाइल ब्यूटाजोन और ऑक्सीफन ब्यूटाजोन आते हैं, ठीक है। तो ये एनसेड्स का क्लासिफिकेशन है। क्लासिफिकेशन का वीडियो भी वैसे अपलोडेड है, आपको पता ही है, तो वो आई बटन में लिंक भी दे दूंगी, अगर आप देखना चाहें तो वो भी देख सकते हैं। तो इसका I think आपको क्लियर हो गया डिक्लोफिनैक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, which among the following is a first generation cephalosporin, ठीक है। फर्स्ट जनरेशन सिफालोस्पोरिन में कौन सा आता है, तो इस सिफालोस्पोरिन्स के जो जनरेशन है एक इंपॉर्टेंट है, मतलब ये कंफ्यूजिंग से होते हैं, याद नहीं होते, लेकिन पता क्या होता है, अगर आप एक दो भी, जैसे दो भी अगर अच्छे से याद कर लेते हैं तो हमारा क्वेश्चन निकल आता है, क्योंकि ये MCQs होते हैं, चार ऑप्शंस होते हैं, अगर हमने थोड़ा भी चीज़ों को पढ़ा हुआ है तो हम ऑप्शंस के थ्रू एलिमिनेशन मेथड से भी अपना आंसर निकाल सकते हैं। देखिए जैसे सिफपिम है, तो देखिए ये सिफपिम है, ये फोर्थ जनरेशन में आता है। फोर्थ जनरेशन में हम दो ही पढ़ते हैं, कौन से, एक तो सिफपिम पढ़ते हैं, एक सिफपिरोम पढ़ते हैं, दोनों किस में आते हैं, फोर्थ में, सिफपिम और सिफपिरोम। तो आप फोर्थ जनरेशन के दो याद कर लीजिए, ओके। अब देखिए सिफिरोक्सिम, सिफिक्सिम और सिफालिक्सिन। तो देखिए इसमें फर्स्ट जनरेशन पूछा, तो फर्स्ट जनरेशन में मैंने आपको बताया हुआ सिफा वर्ड याद रखना है आपको, ठीक है। सिफा वर्ड अगर आप याद रखेंगे तो इसमें सिफेलोथिन आता है, सिफेलिक्सिन आता है, सिफाजोलिन आता है और आता है सिफाड्रोक्सिल, सिफाराड्रिन। ये सब सिफा वाले वर्ड जो है ना वो फर्स्ट जनरेशन में आते हैं। तो हमारा क्वेश्चन तो यहीं से हो जाएगा, सिफालिक्सिन हो जाएगा, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। बाकी इसमें सिफी सिफ्यूरोक्सिम है और सिफ्यूरोक्सिम एक्सिटिल होता है, ये सेकंड जनरेशन में आते हैं, ठीक है, सिफ्यूरोक्सिम और सिफ्यूरोक्सिम एक्सिटिल। और जो जो सिफिक्सिम है ना, ये सिफिक्सिम आता है थर्ड जनरेशन सिफेलोस्पोरिन्स में आता है। तो ये आप सिफेलोस्पोरिन्स के जनरेशन्स भी इंपॉर्टेंट होते हैं, तो आप मतलब दो भी याद कर लेंगे ना तो भी आ, काम चल जाएगा हमारा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टेन क्या है, which among the following is a substitute of cinchona. Cinchona जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट ड्रग है। सिंकोना किस में आता है, क्विनोलिन अल्कलॉइड्स में आता है। सिंकोना और कैम्प्टोथिका दो ड्रग आती है। सिंकोना का सोर्स क्या होता है, सिंकोना कैलिसाया होता है, सिंकोना सक्सीरुब्रा, सिंकोना ऑफिसिनैलिस और सिंकोना लेडगेरियाना, ये सब क्या होते हैं, सिंकोना के सोर्स होते हैं, ठीक है। सिंकोना की फैमिली कौन सी होती है, रुबिएसी होती है, ठीक है। और इसके अंदर जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है सिंकोनिन होता है, सिंकोनिडीन, क्विनिन, क्विनिडीन प्रेजेंट होते हैं, ओके।
और इसमें एक ग्लाइकोसाइड है जो मैंने अभी आपको एक क्वेश्चन कराया था क्विनोविन, अभी प्रीवियस वीडियो में था। क्विनोविन क्या है, वो ग्लाइकोसाइड प्रेजेंट होता है सिनकोना में। ओके, अब इसका हमसे पूछा सब्स्टिट्यूट, तो सब्स्टिट्यूट तो ये होता है रेमिजिया पिडंकुलाटा, इसको क्या बोलते हैं, क्यूप्रिया बार्क बोलते हैं, ठीक है। क्यूप्रिया बार्क जो है वो, अम, इसका सिनकोना का सिनोनिम होता है, इसको रेमिजिया पिडंकुलाटा भी बोलते हैं। तो याद रखना आपको ऑप्शन सी आपका राइट होने वाला है इसमें। ओके, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन है, one grain is equivalent to. तो ये सब है कन्वर्जन्स में, कन्वर्जन्स में से है जो हम सूटिक्स का शुरू शुरू का सबसे फर्स्ट ही हमारा चैप्टर में आता है ये फार्मास्यूटिक्स में। देखिए एक ग्रेन जो होता है ना, तो एक ग्रेन जो देखिए एक ग्रेन, एक ग्रेन में कितने एम जी होते हैं, सिक्सटी एम जी होते हैं, ठीक है, ध्यान रखना है एक ग्रेन में सिक्सटी एम जी होते हैं। और एक ग्राम, एक ग्राम में कितने ग्रेन होते हैं, तो फिफ्टीन ग्रेन्स होते हैं एक ग्राम में, ठीक है। एक ग्राम में पंद्रह ग्रेन और एक ग्रेन में कितने M G, sixty M G होते हैं। तो ये थोड़े से कन्वर्जन्स हमें पता होने चाहिए। जैसे एक किलोग्राम जो होता है उसमें कितने पाउंड है, टू पॉइंट टू पाउंड होते हैं, ठीक है। ये थोड़े थोड़े जो मतलब इस टाइप से ना कई बार कैलकुलेशन में भी ये चीज़ें काम आ जाती हैं। तो ये कन्वर्जन्स जो हैं आपको, क्योंकि तो स्टार्टिंग का ही हमारा उसमें आता है जो हम प्रिस्क्रिप्शन पढ़ते हैं फार्मास्यूटिक्स सेकंड में, तो उसी में आता है, तो ये तो हमें बेसिक बेसिक चीज़ें पता होनी ही चाहिए। ओके, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है, how many pints make one gallon. देखिए कितने पिंट एक गैलन में होते हैं। देखिए एक गैलन जो है उसमें कितने फ्लूइड आउंस होते हैं, पहले तो वन सिक्सटी फ्लूइड आउंस होते हैं, ध्यान रखना वन सिक्सटी ही है। कई बार बुक्स में ना गलत दे दिए होते हैं, mcq की बुक्स में कई बार गलतियां होती हैं, ध्यान रखना है। एक गैलन जो है उसमें वन सिक्सटी फ्लूइड आउंस होते हैं, ठीक है। और एक जो पिंट है ना इसके अंदर ट्वेंटी फ्लूइड आउंस हैं, और एक क्वार्ट होता है उसमें फोर्टी फ्लूइड आउंस होते हैं। देखिए तो एक गैलन में वन सिक्सटी फ्लूइड आउंस है, एक पिंट में ट्वेंटी फ्लूइड आउंस है, तो ट्वेंटी ट्वेंटी के अगर पेयर बनाएंगे तो आप एट पिंट मिलके क्या बनाएंगे, वन गैलन बनाएंगे, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा एट जो पिंट्स हो जाएंगे किसमें, वन गैलन में। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है, question active immunity is introduced by introduction of. तो एक्टिव इम्यूनिटी जो होती है तो इसके लिए जो वैक्सीन्स यूज़ करते हैं, वैक्सीन्स होती हैं और टॉक्सोइड्स होते हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं, एक्टिव इम्यूनिटी प्रोड्यूस करते हैं। बाकी के जो सीरा होते हैं, इम्यूनोग्लोबुलिन्स जो होते हैं, ये पैसिव इम्यूनिटी के लिए होते हैं, ठीक है, ध्यान रखना है। तो वैक्सीन्स जो होती हैं ये क्या इंड्यूस करती है, एक्टिव इम्यूनिटी। तो आपका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। तो वैक्सीन्स के ऊपर, इम्यूनिटी के ऊपर भी मैंने वीडियो अपलोड किया हुआ है, तो वो भी आप देख लेना। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, ratio of dry glycerine to dry gelatin for hard gelatin capsule, ठीक है। तो आपको ये बताना है हार्ड जेलेटिन कैप्सूल के लिए ये जो रेशो है ये कितना होता है। ऑप्शन देखिए आप इसके, तो इसमें देखिए क्या हो जाएगा, ये होता है देखिए हार्ड जिलेटिन कैप्सूल्स जो होते हैं इनके लिए ये होता है पॉइंट फोर रेशो वन होता है। किसके लिए? हार्ड जिलेटिन कैप्सूल्स के लिए। जो रेशो ये ये भी किसी आप में से एक स्टूडेंट ने पूछा हुआ था इसका कि मैम इसमें डाउट है, इसलिए मैंने क्वेश्चन यहाँ पे लिया है। देखिए कई बार ना कमेंट बॉक्स में मैं आपको आंसर नहीं कर पाती, ठीक है, तो वो मैं वीडियो में आपके क्वेश्चंस के आंसर देने की पूरी कोशिश करती हूँ, क्योंकि कमेंट्स तो मैं सारे रीड करती हूँ बट आंसर कई बार नहीं कर पाती। देखिए जो रेडो रेशो है dry glycerine to dry gelatin for hard gelatin capsule, तो इसमें पॉइंट फोर रेशो वन होता है किसके लिए? हार्ड जिलेटिन कैप्सूल्स के लिए। और जो मीडियम मीडियम के लिए जो होता है रेशो वो कौन सा? Point four ratio one, point six, sorry point six ratio one है मीडियम के लिए, ओके। और पॉइंट एट वाला ये किसके लिए? सॉफ्ट के लिए होता है। तो मैंने आपको तीनों ही बता दिए, अब आपका डाउट मेरे हिसाब से क्लियर हो गया होगा, तो इसका ऑप्शन वन राइट हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, इसमें क्या दिया हुआ है? फिफ्टीन नंबर में क्या पूछा आपसे? ऑयल वाटर गम का रेशो पूछा है, ठीक है, ratio of oil water gum for primary emulsion of a fixed oil, ठीक है, प्राइम फिक्स्ड ऑयल जो है उसके प्राइमरी इमल्शन के लिए oil water gum, oil water और गम का रेशो पूछा है। तो आपको ये सीक्वेंस ऐसे ही याद रखना है। ऑयल वाटर गम मैंने आपको याद करने के लिए बताया भी हुआ है, ओ एम जी होता है, उसको आप इस टाइप से अगर लिख देंगे एम को तो मतलब ऐसे, मतलब डब्लू है ये, तो इस टाइप से आप इसको याद कर सकते हैं कि पहले इसमें ऑयल है, फिर उसमें वाटर है, फिर गम है। तो ऑयल वाटर गम का जो रेशो है फिक्स्ड ऑयल के लिए पूछा है आपसे, तो फिक्स्ड ऑयल के लिए फोर टू वन होता है, ठीक है, ऑप्शन डी हो जाएगा। और वोलेटाइल ऑयल्स के लिए क्या होता है, आपको तीनों याद करने हैं, वोलेटाइल ऑयल्स के लिए और मिनरल ऑयल्स के लिए, ठीक है। तो वोलेटाइल ऑयल्स जो होते हैं इनके लिए होता है two ratio two ratio one, ठीक है, फोर टू वन फिक्स्ड ऑयल के लिए, टू टू वन हो गया किसके लिए, वोलेटाइल ऑयल के लिए। और मिनरल ऑयल्स के लिए होता है थ्री टू वन होता है, three ratio two ratio one, ठीक है। ये किसके लिए होता है, मिनरल ऑयल्स के लिए होता है। तो आप इनके एग्जांपल्स भी थोड़े बहुत याद रखना। फिक्स्ड ऑयल में कौन कौन से आएंगे, जैसे कैस्टर ऑयल आ जाएगा फिक्स्ड ऑयल में, आलमंड्स ऑयल है, कोड लीवर ऑयल है, और वोलेटाइल ऑयल्स में जैसे टर्पेंटाइन ऑयल आ जाएगा, और मिनरल ऑयल में जैसे लिक्विड पैराफिन आ जाएगा। ओके, तो हमारा ऑप्शन डी हो गया। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन क्या है, uncoated tablets must dissolve within, ठीक है, तो ये डिसइंटीग्रेशन टाइम जो है टेबलेट्स का उसके ऊपर है। तो जो देखिए अनकोटेड टेबलेट्स होती हैं इनका डिसइंटीग्रेशन टाइम फिफ्टीन मिनट्स होता है, तो आपका आंसर तो ये फिफ्टीन मिनट्स हो जाएगा। अनकोटेड का होता है फिफ्टीन मिनट्स। उसके बाद होती है फिल्म कोटिंग, जो फिल्म कोटेड टेबलेट्स होती है इनका डिसइंटीग्रेशन टाइम थर्टी मिनट्स होता है। Sugar coating sugar coated tablets का सिक्सटी मिनट्स होता है, और एंटेरिक कोटेड टेबलेट्स का होता है थ्री आवर्स होता है, ठीक है। तो ये डिसइंटीग्रेशन टाइम्स होते हैं टेबलेट्स के, तो ये भी आपको याद रखने हैं। एंटेरिक कोटी आपने, आप में से एक स्टूडेंट ने एंटेरिक कोटेड का भी पूछा था मेरे से, तो उसका थ्री आवर्स होता है एंटेरिक कोटेड का। ओके, तो ये हो गया आपका ऑप्शन बी हो गया। नेक्स्ट देखिए gabapentin is an example of, तो ये एंटीलेप्टिक ड्रग्स जो होती है उसमें से क्वेश्चन एंटीलेप्टिक ड्रग्स में एक होता है साइक्लिक गाबा एनालॉग आता है। साइक्लिक गाबा एनालॉग में आप पढ़ते हैं गाबापेंटिन पढ़ते हैं। ओके, तो ये एंटी कन्वल्सेंट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर एटीन है एंटीडोट फॉर मेलाथियन पॉइजनिंग। तो मेलाथियन आपको पता होना चाहिए किस में आता है, तो ये ऑर्गेनोफॉस्फेट्स में आता है, ठीक है। अब आप सिंपल आप क्वेश्चन कर लेंगे इसका, ऑर्गेनोफॉस्फेट्स की पॉइजनिंग में तो सभी को पता है, अब काफ़ी पॉपुलर क्वेश्चन है ये, काफ़ी मतलब मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है ये। ऑर्गेनोफॉस्फोरस की पॉइजनिंग में कौन सा एंटीडोट देते हैं, बहुत बार रिपीट होता है, तो ये प्रैलिडोक्साइम, तो ये तो सभी को इसका आंसर भी याद होगा, तो ऑप्शन डी हो जाएगा प्रैलिडोक्साइम। नेक्स्ट देखिए drug of choice for trigeminal neuralgia, तो ट्राइजेमिनल न्यूरैल्जिया में ड्रग ऑफ चॉइस होता है कार्बामाज़ेपिन होता है, ये क्वेश्चन भी बहुत बार रिपीट होता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है एंटीडोट फॉर ऑर्गेनोफॉस्फोरस पॉइजनिंग, फिर से वही क्वेश्चन आ गया। तो ये क्वेश्चन ना मतलब लैंग्वेज चेंज करके दे सकते हैं। अभी देखिए इसमें ऑर्गेनोफॉस्फोरस पॉइजनिंग के लिए पूछ लिया, अभी पीछे क्वेश्चन में मेलाथियोन के लिए पूछ लिया था, तो मतलब इस टाइप से मतलब अगर question as it is repeat नहीं होते तो मतलब उसकी लैंग्वेज चेंज करके और थोड़ा बहुत आस-पास से क्वेश्चन ऐसे रिपीट होते हैं। तो ऑर्गेनोफॉस्फोरस के लिए मैंने आपको बता दिया प्रैलिडोक्साइम बता दिया ना, ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है drug of choice for filariasis, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिलेरियासिस के लिए ड्रग ऑफ चॉइस होता है डाइथाइल कार्बामाजीन होता है, ठीक है, ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है semi essential amino acid is, तो इसमें भी स्टूडेंट्स को डाउट रहता है। देखिए सेमी एसेंशियल अमीनो एसिड में हिस्टिडीन आता है एक तो जो हमारा ऑप्शंस में दिया हुआ है, एक आता है एस्पेराजीन नहीं आता, एर्जिनिन आता है, ठीक है, एस्पेराजीन नहीं है वो आर्जिनिन है, तो ध्यान रखना। देखिए मैंने इसकी स्पेलिंग लिखी हुई है ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। देखिए आर्जिनिन है, हिस्टिडीन आता है और एक आर्जिनिन आता है। तो ये जो हिमाचल का फार्मासिस्ट का एग्जाम हुआ था 2018 का, उसमें ये क्वेश्चन था semi essential amino acid is, तो उसमें हिस्टिडीन आता है, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। और दूसरा अगर आपको जानना है तो वो आर्जिनिन है, ये एस्पेराजिन इसलिए दिया हुआ है कंफ्यूज करने के लिए, तो कौन सा है, आर्जिनिन है। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है एग्जांपल ऑफ फिजिकल इनकम्पैटिबिलिटी। देखिए इनकम्पैटिबिलिटी जो है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अभी जो osssc में जो ये जो स्किल वाले क्वेश्चन है ना, तो प्रैक्टिकल स्किल्स वाले, उसके लिए इम्पोर्ट ये इनकम्पैटिबिलिटी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो मतलब एज अ फार्मासिस्ट हमें पता होना चाहिए कि इनकम्पैटिबिलिटी, जैसे कोई भी प्रिस्क्रिप्शन आपके पास आती है तो आपको थेरेप्यूटिक कोई भी अगर रॉन्ग उसमें डोज दी हुई है तो आपको ये सब थेरेप्यूटिक इनकम्पैटिबिलिटी में आता है। आपको पता होना चाहिए कि भाई किसकी कितनी डोज होनी चाहिए या फिर कोई ड्रग इंटरेक्शन तो नहीं है, तो ये सब किस में आता है, इनकम्पैटिबिलिटी में आता है। तो देखिए देखिए एक होती है फिजिकल केमिकल थेरेप्यूटिक, तो केमिकल इनकम्पैटिबिलिटी तो बहुत ज़्यादा होती है, हम इतनी याद ही नहीं कर सकते, तो हम फिजिकल और थेरेप्यूटिक याद कर लेते हैं। तो केमिकल को एलिमिनेशन मेथड से भी हम निकाल सकते हैं कि हम देख लेंगे इसमें फिजिकल है या नहीं है, थेरेप्यूटिक है या नहीं है, तो केमिकल ऑटोमेटिक हमारी पता हो जाएगी हमें।
तो फिजिकल में हम क्या क्या पढ़ते हैं, जैसे इसमें इनसॉल्युबिलिटी आता है। इनसॉल्युबिलिटी जैसे कि आपको कैस्टर ऑयल और वाटर है उसमें, तो मतलब कि ये आ, नहीं, हाँ इमिसिबिलिटी, पहले मैं आपको इमिसिबिलिटी बता रही हूँ। इमिसिबिलिटी मतलब कैस्टर ऑयल प्लस वाटर, तो ये क्या इमिसिबल है, मतलब कि इसमें इमल्सीफाइंग एजेंट डालना पड़ेगा तब जाके इमल्शन बनेगा, तो ये इमिसिबिलिटी में आगे क्या हो गया, फिजिकल इनकम्पैटिबिलिटी। और इनसॉल्युबिलिटी होता है जैसे कोई आपको इनडिफ्यूजिबल सॉलिड्स प्रेजेंट है उसमें, तो वो क्या हो जाएगा, इनसॉल्युबिलिटी। फिर प्रेसिपिटेट फॉर्मेशन आता है, जैसे उसमें क्या है प्रेसिपिटेट फॉर्मेशन, जैसे कोई रेजिन प्रेजेंट है तो वो प्रेसिपिटेशन हो जाएगा, ठीक है। या फिर लिक्विफैक्शन, कोई यूटेक्टिक मिक्सचर बन रहा है तो वो लिक्विफैक्शन में आ जाएगा। तो ये सब है फिजिकल इनकम्पैटिबिलिटी में। तो अब आप ऑप्शन देखिए आपके, देखिए milk plus water, sugar plus water, camphor plus menthol, तो ये यूटेक्टिक मिक्सचर बनाते हैं, लिक्विफैक्शन में आ जाएगा, तो ये फिजिकल इनकम्पैटिबिलिटी का एग्जाम्पल हो जाएगा हमारा। तो हमारा ऑप्शन सी ही राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखिए question number twenty four, antagonist of heparin. Heparin का एंटागनिस्ट क्या होता है, प्रोटामिन सल्फेट होता है। ये क्वेश्चन जो बारी बारी में रिपीट होते हैं ना, जो मैं आपको MCQ सोल्व कराती हूँ, उसमें जितनी बार क्वेश्चन रिपीट होता है वो उतना ही इम्पोर्टेंट होता है, मतलब उतनी बार वो एग्जाम में रिपीट हुआ हुआ क्वेश्चन है। तो आप जो रिपीट होते हैं उनको ध्यान से अच्छे से याद करना है। तो इसका हिपैरिन का एंटागनिस्ट प्रोटामिन सल्फेट होता है। Okay, next and the last question is Theobroma oil is a type of suppository base. तो ये आ गया क्वेश्चन किसके ऊपर, सपोजिटरी बेस के ऊपर क्वेश्चन आ गया। सपोजिटरी बेस जो होते हैं, देखिए ये एक तो होते हैं फैटी बेस होते हैं, इसमें एक तो कौन से होते हैं फैटी बेस होते हैं, और एक होते हैं वाटर सोल्यूबल या वाटर मिसिबल बेस, ठीक है, वाटर सोल्यूबल होते हैं या वाटर मिसिबल बेस होते हैं, और एक होते हैं इमल्सीफाइंग बेस जो सिंथेटिक बेस भी बोलते हैं जिनको हम, ठीक है, इमल्सीफाइंग बेस होते हैं। तो जो जो फैटी बेस होते हैं पहले वाले, इनमें क्या आते हैं, इनमें थियोब्रोमा ऑयल आता है। थियोब्रोमा ऑयल जिसको क्या बोलते हैं, कोकोआ बटर भी बोलते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। थियोब्रोमा ऑयल जो है इसके ऊपर क्वेश्चन आता है, बिल्कुल सीधा क्वेश्चन आता है, Theobroma oil is which type of suppository base. तो हमें पता होना चाहिए किसमें आता है, फैटी बेस में आते हैं। तो ये कौन से होंगे, ये हाइड्रोफिलिक तो नहीं होंगे, तो ये ओलियोजीनस हो जाएंगे। ओके, तो इसका हो जाएगा ये ओलियोजीनस हो जाएगा। तो ये थियोब्रोमा ऑयल जो है ये फैटी बेस में आता है और ये ओलियोजीनस होते हैं। उसके बाद मैंने आपको बताए थे कौन से वाटर सोल्यूबल या वाटर मिसिबल बेस, उसमें ग्लिसरोजिलेटिन बेस आता है। कौन सा ग्लिसरोजिलेटिन बेस आ जाएगा किसमें, वाटर सोल्यूबल या वाटर मिसिबल बेस में। एक तो ग्लिसरोजिलेटिन बेस आता है, पॉलीथाइलिन ग्लाइकोल्स भी आते हैं इसमें, पॉलीथाइलिन ग्लाइकोल्स भी आते हैं, ठीक है। और एक होता है इमल्सीफाइंग बेस जो होती है, जिनको सिंथेटिक बेस भी बोलते हैं, तो उसमें जैसे विटेपसोल आता है एक, ठीक है। विटेप्सोल किस में आता है, जो इमल्सिफाइंग बेस होते हैं, जो सिंथेटिक बेस भी बोलते हैं जिनको, एक होता है अजीब से नाम है इनके, मासा एस्टूरियम एक नाम है इसमें, ठीक है, मासा एस्टेरियम होता है, एक मैस्यूपोल होता है। तो ये किस में आते हैं, ये सिंथेटिक बेस जो होते हैं ना, इमल्सिफाइंग बेस, मतलब जो तीन थर्ड इसकी मैंने आपको बताई थी, ठीक है, उसमें है ये इमल्सिफाइंग बेस में। तो ये सपोजिटरी की बेस भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, तो आप थोड़ा सा पढ़ लेना आपकी बुक में से, ठीक है। नेक्स्ट अब एक क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देंगे। क्वेश्चन है which among the following drug contain cardiac glycoside, इनमें से कौन सी ड्रग है इसमें कार्डियक ग्लाइकोसाइड प्रेजेंट है। ऑप्शन है क्वेशिया, सना, अलो या डिजिटैलिस। तो इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करना, शेयर करना, और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.